नमस्कार दोस्तों, THAKUR ORCHARD यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की प्रेजेंटेशन है हमारे रिब्बा वैली में और अभी हम जो है पहुँचे हैं श्रीमोलिंग कंडा, जो हमारे ठीक बॉटम में किन्नी क्लास के बॉटम में पड़ता है। और अब आज जो है हम मिस्टर सुनील नेगी जी के ORCHARD में आए हैं और हम आपको आज प्रोनिंग करते समय एक जो विशेष ध्यान देना है, मैंने बहुत सारे जो है ORCHARD में ये चीज़ देखी और ये कमी पाई है, जिससे जी लोगों को बहुत सारा नुकसान झेलना पड़ता है कैंकर का। तो उस पर हम और कैंकर उन टहनियों में आ रहा है, जैसे लोगों को कंजस्टेड लग रही थी कोई टहनियाँ निकालने के लिए, तो और उन टहनियों को लोगों ने निकाला है, जैसे कोई घड़ी है या फिर कहीं से ग्रोथ चेक हो रही है। तो अभी खेद है, लास्ट मेरे पास जो है जो है अच्छा चार्ज सुविधा नहीं थी, इसलिए मैं ये वीडियो नहीं बना पाया। और आज मैं बता रहा हूँ, जो ये शाखा थी ये हमारी बिल्कुल डल थी और ये देखिए ये जो है ख़राब थी और इसको हमने उड़ाया है इस जगह से, इस जगह से सर। तो इस तरीके से जब हमारा एंगल बढ़ता है ब्रांचेस में या हम एंगल डालते हैं, बहुत सारी जगह पे मैंने देखा है लोगों को कि वो क्या करते हैं <coughs> इसको जो है उनका कहना है कि अगर हम बिल्कुल नज़दीक से काटेंगे तो हमारी ये ब्रांच भी ख़राब हो जाएगी और नीचे कैंकर आएगा। ऐसा नहीं है, वो वो क्या करते हैं और उसको इस तरीके से काटते हैं, जैसे ये है, जैसे इसको आप देख रहे हैं, ये इसी जगह से हमने काटा था और इसके ऊपर वाला हिस्सा मैंने फेंक दिया है। ये डेमो के तौर पे आप लोगों को मैं समझा रहा हूँ। <coughs> जैसे हमने ये ब्रांच हटानी है, देखिए जैसे ये वाली ब्रांच है और ये यहाँ से ऊपर की ब्रांच हमारी ख़राब थी और हमने यहाँ से इसको हटाया है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसको जो इतनी हाइट से हटाते हैं, ये देखिए इतनी ऊंचाई से जो है इसको हटाते हैं, जिससे कि हमारा जो है कैंकर लगने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। और क्या होता है फिर यहाँ से जो है हमारा जो ये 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 हिस्सा हमारा कवर नहीं हो पाता है। क्यों? क्योंकि ये एक से डेढ़ इंच हाइट पे है आपने कट लगाया है। जब हम इसको एक से डेढ़ इंच के हाइट तक कट लगाते हैं तो हमारा जो क्या होता है, ये घाव इम्प्रूव होना जो है बिल्कुल ही बिल्कुल ही भी नहीं होगा मतलब नो चांस कोई चांस नहीं है इसको कि ये वाला हिस्सा हमारा इम्प्रूव होगा। क्यों? क्योंकि हमने इसको जो है एक डेढ़ इंच के जो है हाइट से काटा हुआ है। इस घाव को इम्प्रूव करने के लिए, इस घाव को इम्प्रूव करने के लिए हमें क्या है, जो THAKUR ORCHARD मेरा मेथड है तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से हटाएँगे और इसको बिल्कुल क्लोज से, ये मैंने डेमो के तौर पर आपको समझा रहा हूँ। जैसे इसको हमने काटा है बिल्कुल क्लोज क्लोज से, और इस क्लोज से काटने का हमें क्या फ़ायदा मिलता है। बहुत से लोग बोलते हैं कि टहनी एंगल पड़ा हुआ है, टहनी टूट जाएगी, इसको थोड़ा ऊंचे से काटना है। नहीं, कुछ भी नहीं होता है, और एक साल होता है और दूसरे साल आपकी इम्प्रूव इम्प्रूविंग इसमें होना शुरू हो जाती है। जैसे आप हाइट से काटते हो तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक रहता है। और इसका मैं बताऊंगा कि बिल्कुल नज़दीक काटने से हमें क्या क्या होता है, कैसे इम्प्रूव होता है। जो हमारी ये शाखा होती है, जो हमारी ये वाली ब्रांच होती है, ये वाली जो आगे ब्रांच जा रही है, पर ईयर जितनी मोटी ये होती जाएगी और उसी लेवल पे ये घाव भी आपका बंद होता जाएगा। वो तब बंद होता जाएगा अगर आप इसको इसकी लेवल में काटेंगे, इसकी लेवल में काटेंगे। अगर आप इसको थोड़ा हाइट से काटेंगे, इसको हाइट देंगे जैसे मैंने बताया, तो ये इस ब्रांच को जो है मोटे होने में बहुत टाइम लगेगा। अब एक डेढ़ इंच की हाइट में करते हो, डेढ़ इंच मोटा होने में इसको बहुत समय लगेगा, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, उतने में जो ये हमारा ऊपर वाला हिस्सा क्या होता है ऊपर से सूखता आ जाता है और नीचे कैंकर की बीमारी हमें लगना शुरू हो जाती है। इसलिए मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बस यही समझाना चाहता हूँ, जब भी आप अपने जो है ORCHARD से कोई भी कंजस्टेड ब्रांच या फिर फ्रैक्चर ब्रांच अगर जब भी निकालनी हो, बिल्कुल क्लोज से काटें, बिल्कुल क्लोज से, ताकि वो इम्प्रूव होता रहे। जैसे ये हमारे, ये मैं डेमो के तौर पर ये यहाँ से देखिए, ये ब्रांच अंदर से टूटी हुई थी। जब इसको अंदर से टूटे हुए थे, ये हमारी ब्रांच जो ऊपर वाला हिस्सा जैसे मोटा होता जा रहा है और ये भी हमारा इम्प्रूव होता जा रहा है। अगर ये हमारा जो इतने इत, इतना आगे से अगर इसको काटा होता है तो कभी भी ये इम्प्रूव नहीं होता है। बस यही मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को समझाना चाहता हूँ। Thank you so much. मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए और मुझे प्रोत्साहन देने के लिए कमेंट कीजिए। Thank you so much. जुड़े रहे THAKUR ORCHARD YouTube channel के साथ।